भारत Chandrayaan-3 Mission कर रहा है, चाँद की तरफ रुख किया है और बहुत उम्मीद है कि इस बारी विक्रम लैंडर चाँद के साउथ पोल पे सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। Chandrayaan-3 में Indian space research organisation ISRO का हाथ तो है ही, लेकिन उसके साथ-साथ एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस का भी हाथ है, जैसे aerospace engineering department Indian Institute of Science Bengaluru का। मेरे साथ हैं प्रोफेसर राधाकांत पाढ़ी, वो प्रोफेसर हैं aerospace department Indian Institute of Science Bangalore में, और उनका इन्वॉल्वमेंट रहा है चंद्रयान 2 में भी और चंद्रयान 3 में भी। अ, पाढ़ी साहब, ये बताइए, नम-, नमस्कार जी, ये बताइए, ये जो Chandrayaan-3 Mission है, इसमें आपको कितना कॉन्फिडेंस है कि इस बारी भारत सॉफ्ट लैंड कर पाएगा?
मुझे तो बहुत ही कॉन्फिडेंस है, क्योंकि बहुत सारा जो डिफिकल्टीज था चंद्रयान टू, टू के मिशन में वो आइडेंटिफाई हो चुका है और जितना भी आइडेंटिफाई हुआ है सारे के सारे प्रॉब्लम निपटा दिया गया बेसिकली, सारे के सारे प्रॉब्लम को एड्रेस किया गया है basically. So I am very confident, मुझे तो बहुत कॉन्फिडेंट है कि सक्सेसफुली लैंड होगा।
Chandrayaan-3 में क्या-क्या बदलाव किए गए हैं चंद्रयान 2 से, फिर थोड़ी बात भी करेंगे चंद्रयान 2 में क्या क्या खराबी हुई थी, लेकिन पहले ये बताइए कि चंद्रयान 2 से चंद्रयान 3 में क्या-क्या, अ, बदलाव आए।
काफ़ी सारा इम्प्रूवमेंट किया गया है, तो इसको आप 4 या 5 मेजर इम्प्रूवमेंट बोल सकते हैं। एक तो मेजर इम्प्रूवमेंट ये है कि आपका जो सैटेलाइट ऑर्बिटर है चंद्रयान 2 मिशन से, अभी और एक ऑर्बिटर नहीं चाहिए, इसीलिए उसका जो मास था वो मास से थोड़ा निकाल के आप लैंडर में डाल दिए। उससे फायदा ये होता है कि आपको थोड़ा फ्यूल मार्जिन बढ़ जाता है, तो आपका थोड़ा कॉन्फिडेंस होता है कि फ्यूल से मतलब रन आउट नहीं होंगे हम, फ्यूल रहेगा बेसिकली लैंडर। सेकेंडली वो लेग जो है, जो टचडाउन के टाइम पे जो लेग होता है उसको थोड़ा स्ट्रांग किया गया बेसिकली, सो that वो मास के लिए एडवांटेज हुआ। और वो थोड़ा पे, पे लोड भी थोड़ा आप ज़्यादा ले सकते हैं स्टडी, साइंटिफिक स्टडी के लिए, वो तो मेन एडवांटेज हो गया। और जो फेलियर एनालिसिस के बाद जो हमको मिला था जो कि इंजन का प्रॉब्लम था बेसिकली, तो इंजन का प्रॉब्लम भी रेक्टिफाई किया गया बेसिकली, अभी वो प्रॉब्लम नहीं आएगा बेसिकली। बार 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 टेस्ट किया गया उसको एक्चुअली। सो इंजन का जो थोड़ा ओवर परफॉर्मेंस हो गया था वो ओवर परफॉर्मेंस अभी नहीं होगा। अगर हो भी गया और अगर थोड़ा सा अंडर परफॉर्मेंस भी हो गया, उसके लिए थ्रस्ट कंट्रोल रेगुलेशन लॉजिक भी है, तो वो होने नहीं देगा बेसिकली आपको। तो थ्रू आउट द ट्राजेक्टरी आपको जितना थ्रस्ट चाहिए उतना ही मिलेगा बेसिकली। सो उसका फीडबैक कंट्रोल लूप डाला गया है उसके, उसके अंदर।
तो कई मायनों में Chandrayaan-3 जो है वो चंद्रयान 2 से टेस्टिंग ज्यादा करी गई है।
बहुत ज़्यादा किया गया है बस, क्योंकि चंद्रयान 2 का तो थोड़ा बहुत पहले आपको सोचना चाहिए कि चंद्रयान 2 तो पहला लैंडिंग मिशन था, तो थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट भी था, इसलिए कुछ नहीं होगा, जब पर्टर्बेशन होता है तो हम लोग करते हैं कि आराम से हो जाएगा, इसे तो थोड़ा सक्सेस ओरिएंटेड था इसलिए माइंडसेट, इसलिए थोड़ा ज़्यादा उसको हम स्ट्रेस टेस्ट बोलते हैं। सो ज़्यादा स्ट्रेस टेस्ट नहीं किया गया बेसिकली। बट एक बार अगर फेलियर हो गया तो आपको सबके ऊपर डाउट आता है, ये खराब हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। तो अभी अब जो डिजाइन जो हुआ है तो फेलियर मोड में सारे हर एक चीज़ फेलियर हो सकता है, इसी को समझ में रखते, इसको ध्यान में रखते हुए किया गया बेसिकली, इसलिए आपका टेस्टिंग भी बहुत ज़्यादा हुआ है बेसिकली।
तो आपको उम्मीद है कि चंद्रयान 3 अच्छे से परफॉर्म करेगा और इस बारी भारत को सक्सेस मिलेगा सॉफ्ट लैंडिंग सेलेस्टियल बॉडी?
सर्टेनली यस, मैं बहुत, तो बहुत ही कॉन्फिडेंट के हिसाब से बोल सकता हूँ, क्योंकि नहीं ये, ये नहीं कि हमारा गाइडेंस लॉजिक यूज, यूज हुआ है, वो तो अच्छी बात है, हम लोग तो कंट्रीब्यूट किए ही basically, but large part of the credit actually goes to ISRO. Remember right, ये सब पहले बताया कि ज़्यादा पैंडेमिक के टाइम पे भी किए हैं बेसिकली, वो फील्ड टेस्ट आपको फील्ड में जाके करना पड़ता है, तो घर में बैठ के नहीं कर सकते। और इतना सारा जो सोच के किया गया है, प्रोपल्सन मॉड्यूल जो बोले सेटेलाइट नहीं, वो तो very intelligent thought process basically. So बहुत ज़्यादा जितना सारा काम हुआ है उसके हिसाब से देखते हुए मैं तो ऑलमोस्ट 100% कॉन्फिडेंट हूँ कि नॉट ओनली ये सॉफ्ट लैंड करेगा बल्कि टारगेट पे ही लैंड करेगा।